नमस्कार मित्रों जै हुगंड पती महाराज दोस्तों स्वागत त्याब शभी का आपके अपने यूटियोब चलने एक बार फिर सी आज की एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 26 अपरेल बुद्वार आपके राशी के महाराशी फल के बारे में 26 अपरेल बुद्वार के दिन आपके लिए कैसी रहेंगी इस दिन कैसी इस्ततियों का नर्मान होगा कौन सा कार्य आपके रिभाग इशाली होंगी इस दिन ग्रहों की इस्तति कैसी रहेंगी क्या क्या योग बनेंगी और इन सभी का अशर आपके राशी पर क्या होगा साथ ही बात करेंगे इस दिन आपका शुबरंग और शुब अंक क्या रहेगा कितना हद तक भाग्य साथ निभाएगा और किस तरहशी प्लान करके चले ताकि दिन बने सबसे खास शबसे बहतर लेकिन उस्षे पहली आज के ग्रह गोचर और पंचांग के बारे में जान लेती ही दोस्तों आज दिनांग 26 अप्रेल 2023 दिन बुद्धवार तिथी की अगर बात करें तो शुकल पक्ष की सस्टी तिथी ग्यारा बजकर 28 मिनट तक रहेगा वही नक्षत्र की अगर बात करें तो पुनर वशु नक्षत्र का निर्मान हो रही है आज का अभी जित महुर्थ का समय 11 बजकर 58 मिनट से दो पहर 12 बजकर 49 मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल अधाद दिन का असुब समय दो पहर 12 बज़ कर 24 मिनट से 2 बज़े तक रहेगा ध्यान रखें दोस्तों इस राहुकाल में कोई भी नए कामों की शुरवात ना करें नहीं तो विग्न बाधा आ सकती है अब बात करती हैं शोरिय और चंद्रमा की शोरिय मेज राशी में गोचर कर रहे हैं लेकिन चंद्रमा 12 बज़ कर 18 मिनट तक मिथुन राशी में रहेगा इसके बाद मिथुन राशी से निकल कर करक राशी में चले जाएंगे चंद्रमा अपना राशी परिवर्तन करने वाले हैं तो चलिए जानते ही आपका देनिक राशी फल और यहाँ प्रेडिक्शन आपके चंद्र राशी पर आधारित है बरश्चिक राशी वालो जैसा कि आपने सुना है आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर अपनी किस्मत का रफ्तार देखकर शेना आपका 56 इंट चोड़ा हो जाएगा जी हां दोस्तों दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आपकी किस्मत आपको यहाँ बताएगा कि आप भी किसी से कम नहीं है अब आपका समय सुभ हो चुका है जी हाँ दोस्तों जब भागे का खेल शुरू होता है तब किश्मत में चार चांद रगने लगती है जब आपको दिन में ही तारे नजर आएंगी जी हाँ दोस्तों आप बलकुल सही शुन रही है दोस्तों ये भगवान का फैशला है कभी गलत साबित नहीं हो शकता हम आपको इस वीडियो में वही बाते बता रहे हैं जो आपके कुंडली में लिखा गया है जी हाँ दोस्तों आने वाले अगले 24 धंटे के अंदर सबसे बड़ी खुश खबरी मिलेगी जी हाँ लेकिन कुछ विसेस बातों को आपको अपने ध्यान में रखना होगा जो आगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीडियो के बीच बीच में देखी दोस्तों माना की शुरुबात में सभी चीजे थोड़ी मुस्किल लगती है लेकिन जब आप शुरू कर देती है तो वो धीरे धीरे आशान होने लगता है दोस्तों जिन्दगी शरकस के जूले की तरह है शरकस का जूला जितना पीछे जाता है वो उतना आगे भी जाता है ठीक उशी परकार हमारा जीवन है जी हानोस्तों जितनी ज्यादा हम महनत करती हैं परिश्रम करती हैं उशी की अनुशार हमें फल मिलता है जी हाँ दोस्तों आपकी वर्तमान जिंदगी में काफी उतार चड़हव आ रही हैं लेकिन आपको उनसे जल ही छुटकारा मिलने वाला है जी हाँ दोस्तों दोस्तों हम आप शभी को बता दें अपना नजरिया हमेशा की तरह शकरात्मक बनाए रखें इस्तती जल्द ही बहतर होंगी लोग आप से सहायता मांगेंगी और आप उनकी सहायता में व्यास्त होकर अपनी चंताएं भूल जाएंगे जी हाँ लेकिन यहाँ पर आपको धियान रखना है कि लोगों क आपके सामने आता है कुछ भी मदद मांगने तो आप अपना सब कुछ छोड़ देती हैं और केवल उनके पीसे लग जाती ही अगर ऐसा ही आप कुछ दिन और करती रही तो आपको आगे चल कर बहुत बड़ा नुक्सान हो जगता है जी हाँ दोस्तों दोस्तों आपके काफी कॉंप्लिमेंट्स मिल सकती हैं जी हाँ दोस्तों आपकी कमर कुछ इन तक जो है घट गई है और आप पहले से अधिक शक्रिय और उर्जावान महसूस कर रहे हैं आप किसी भी नई होबी की तरफ जुकाव महसूस होंगे और पूरी तरहशे उसमें खो जाएंगे आज आप उर्जावान महसूस करेंगे आप इस समय कुछ निराश अनुभव कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों लेकिन आपको निराश होने की जरूरत नहीं है आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि भागे बहुत ही जल्द आपका पलटने वाला है जी हाँ आप विप कर लेने का दवाब है अपने फरिवार वालों को यह समझाने की कोशिश करें कि आप सही आदमी के लिए प्रतिक्षा करना चाहती है जी हाँ दोस्तों और इसी लिए वे आपको अभी के लिए शिंगल होने का भी पूरा मज़ा लेने दे जब आपका अच्छा समय आएगा तब सब कुछ अपने आप अच्छा होने लगीगा जी हाँ दोस्तों आज का दिन आपके लिए एकदम विवाद एसपश दायक दिन हो शकता है जी हाँ आपका दिन आपके लिए जो है बुद्बुदाना या फिर क्रोधित होना शी किसी दूसरे के माध्यम से उन्हें पता चलने पर आपका पैसिवर जिवन बरबाद हो शकता है जी हो दोस्तों इसके अलावा आप किसी से किसी और का जो है रहश्य खोल सकती है जो कि सही नहीं होगा इसलिए दोस्तों आप आज पास के ऐसे लोगों से उचित दूरी मना कर रखें ये आपके लिए बहतर होंगी आ आपको दूसरों के बारे में बात चित करने से बसना होगा जी हो दोस्तों नहीं तो आपके लिए समस्या उत्पन हो शकती है देखे दोस्तों अनुभव सबसे बड़ा अध्यापक है और अभी आपको इसी से शिखना है जी हो दोस्तों भूतकाल से भी ली हुई सीख की प् ऐसे करने से ही आप सही रास्ते पर चल पाएंगे चाहे आपको अभी इसी पर चलने में कोई भी परेशानी नहीं आ रही है और इससे न्याय की दिमता भगवान सनी देबजी प्रसंद होती है जितना हो शकी दान पुर्णी का कारी करें एक दूसरे का मदद करने का प्रयाश क इससे भगवान सनी देबजी प्रसंद होंगे और आपको अच्छे फल देंगी जिहां दोस्तों वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे आज आप प्रेम से ओद प्रोत होना साहती हैं और आज के दिन अपने शाथी के लिए साथ साजा करने के लिए योजना बनाई है ल आपको प्रेम पड़ संगों से दूर होना पड़ सकता है लेकिन फिर भी अगर आप कुछ बड़ा नौ कर पाएं तो कुछ लगूबा प्यार से ओद प्रोत कुछ प्रेम से भरी बस्तू या फिर अपना त्वरित प्रेम अपने साथी से आप दिखा कर जरूर रखें जी तो आज के दिन अंतिम कदम उठाने की शंभावना दिख रही है हो सकता है कि आप अपना जो है प्रसिक्षन संस्थान भी खोलें जो कि लंबे समय से करना चाह रहे थे इस प्रकडिया में आपको कुछ जोकिम भरे लेने पड़ सकती हैं पर ये भविष्ट में आपके आने बारे समय में इसका लाब आपको जरूर मिलेगा जी हाँ इस दुनिया में ऐसा कुछ भी चीज नहीं है जो व्यर्थ है आप महनत के जिए भरोशा रखिए देखिए दोस्तों फिर आपके जीवन में कैसे चार सांध लगती है और उस भरिष कैसे आपको लाब मिलता है जी हाँ दोस्तों जानकारिया अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों अब बात करते हैं शुबरंग और शुब अंक की तो आज आपका शुबरंग है नीला कलर और शुब अंक है साथ भाग्य साथ निभाएगा तक्रिबन 70 प्रतिसत तो दोस जाते जाते वीडियो को एक लाइक जरूर प्रदान करें धन्यवाद दिन आपका शुब हो